मुंबई ने बयालीसवीं बार जीता रणजी ट्रॉफी का खिताब, विदर्भ का फिर टूटा सपना। जी हाँ दोस्तों, रणजी ट्रॉफी 2024 का फाइनल मुकाबला मुंबई और विदर्भ के बीच वानखेड़े के स्टेडियम में खेला गया। आज इस फाइनल मैच का आखिरी दिन का खेल खेला गया। मुंबई ने दूसरी पारी में विदर्भ के सामने इस फाइनल मुकाबले में पाँच सौ अड़तीस रन का लक्ष्य रखा था। विदर्भ ने दूसरी पारी में चौथे दिन ही दो सौ अड़तालीस रन बना दिए थे और अपने पांच महत्वपूर्ण विकेट खो दिए थे। मैच के पांचवें दिन आज विदर्भ ने दो सौ अड़तालीस रन से आगे खेलना शुरू किया। आज पांचवें दिन पहले सेशन का खेल विदर्भ के नाम रहा। विदर्भ ने आज पहले सेशन में अपने स्कोर को 333 रन तक पहुंचा दिया था और उसके पांच ही विकेट गिरे थे। अगले दो सेशन में विदर्भ को 205 रन बनाने थे। विदर्भ की टीम ऐसा करने में कामयाब नहीं रही और तीन सौ अड़सठ के स्कोर पर ही ऑल आउट हो गई। विदर्भ के लिए आज कप्तान अक्षय वाडकर ने शानदार शतक लगाया, लेकिन अपनी टीम को जीत नहीं दिला सके। मुंबई ने विदर्भ को फाइनल में एक सौ उनहत्तर रनों से रौंदकर खिताब अपने नाम किया, जिससे विदर्भ का तीसरी बार रणजी ट्रॉफी जीतने का सपना टूट गया। मुंबई ने आठ साल के बाद रणजी ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया।